जानवरों के कुछ ऐसे बच्चे जिने कोई छू भी नहीं सकता दोस्तो मगरमच के बच्चे काफी ज़्यादा सुरक्षित होते हैं क्योंकि मगरमच अपने अंडे पानी की किनारे देकर उन्हें मिट्टी से ढग देते हैं क्योंकि कोई जानवर उनके अंडे को ना खा ले तीन महीने बाद जब बच्चे अंडे के बाहर आते हैं तो मगरमच उने अपने मूँ में रखकर पानी में छोड़ देते हैं और तीन साल तक इनकी रक्षा करते हैं इनके बड़े होने तक दोस्तों, गिलहरियों के सबसे वड़े दुस्वन साप हैं और साप से अपने बच्चों को बचाने के लिए गलहरियां सापो का ही स्तमाल करती हैं । लेकिन हैं गजीवो गरीब तरीके से हम ये तो जानते हैं कि साब दूसरे जानवरों को सूंग कर उनका सिकार करता है ऐसे मिं गिलहरियों की मा सबसे पहले अपने आसपास से साब की केचली जुटा लेती है और उसे खाती है और खाने की उस खुश्बू को अपने उपर और अपने बच्चों के उपर लगा देती है जिससे साफ कन्फ्यूज हो जाता है कि बगल से गिलहरी निकली या फिर साफ जो हमेशा ही जुंड में रहते हैं और सफर करते हैं बेडियों के बच्चे सबसे ज़्यादा सुरक्षित पाए जाते हैं बेडियों के बच्चे पैदा होने पर ना देख पाते हैं और ना ही सुन पाते हैं इसलिए बेडिया का ग्रूप इनकी हमेशा सुरक्षा करता है पर गलती से भी कोई इनके बच्चों के आसपास चला जाता है तो सभी जानवर उस पर अटेक कर देते हैं